रायन को निजी तौर पर जानने का सौभाग्य तो मुझे नहीं मिला, लेकिन पिछले साल मैं अमिता से मिली और उसने रायन और उसके स्वभाव के बारे में बहुत कुछ बताया और हमने रायन की मृत्यु से जुड़े उसके अनुभव साझा किए। और यहाँ उसके अंत समय के करीब मुझे मेरे पिता के साथ काफ़ी कुछ ऐसे ही अनुभव हुए थे और हमने उन अनुभवों को भी काफ़ी साझा किया है। और मेरे लिए ये कड़वा मीठा था और उन आखिरी दिनों में काफ़ी मिठास थी। और मैं चाहती हूँ कि आप उस गुजरने के बारे में थोड़ा बहुत बताएँ कि हम कैसे, मैं इसे बेहतर तरीके से करने की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन हम इसे एक नई समझ से कैसे अनुभव कर सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ ने मेरा इसके प्रति नज़रिया और इसे अनुभव करने का तरीका बदल दिया है।
Your own or somebody else's?
मेरी अपनी नहीं, पर शायद मेरा मतलब दोनों से है कि किसी की मृत्यु के अनुभव में उनके साथ होना और किसी के मरने के बाद यहाँ होना।
मैं चाहता हूँ कि आप ये ध्यान से सुनें, क्योंकि
So,
इसका आसानी से गलत मतलब लगाया जा सकता है। क्योंकि जब कोई अपने प्रियजन को खो देता है
who's dear to them?
तो ये ऐसा है जैसे उनके जीवन का एक अंश छिन गया हो। और इंसान दुख, नुकसान और उनके बीच हुई कई चीज़ों को संजोने जैसी प्रक्रियाओं से गुजरता है। बहुत सी चीज़ें। सभी चीज़ों को व्यक्त नहीं किया जा सकता। लेकिन साथ ही हम इस धरती पर पैदा होने वाले पहले इंसान नहीं हैं और न ही हम इस धरती पर मरने वाले पहले होंगे। अपने जीवन में जब हम पैदा होते हैं, हम नहीं जानते कि हम शिक्षा प्राप्त करेंगे या नहीं। हम नहीं जानते कि हमारी शादी होगी या नहीं। हम नहीं जानते कि हमारे बच्चे होंगे या नहीं। हम दुनिया में ये, वो और तमाम चीज़ें करेंगे या नहीं, हम नहीं जानते। लेकिन हम एक चीज़ जानते हैं कि हम मरेंगे ज़रूर। हाँ या ना? ये एक पक्की बात है, है ना? हालाँकि ये इतनी साफ़ बात है, पर हम इससे समझौता नहीं कर पाते। किसी ने मुझसे पूछा, सद्गुरु, सांप कैसे मरते हैं? वे कहाँ मरते हैं? क्योंकि कभी मरा हुआ सांप नहीं दिखता, जब तक कि किसी ने उसे मारा ना हो। उन्होंने ये सवाल एक गर्म देश में किया था और मेरे विचार से ये कैलिफ़ोर्निया में भी प्रासंगिक है, जहाँ असल में लाखों सांप हैं। लेकिन वे शांत जीव हैं, वे बाहर ज़्यादा नहीं दिखते, जब तक कि आप उनके इलाके में कदम ना रखें, और वे दिखते नहीं हैं, वे बस वहीं रहते हैं। तो वे कहाँ मरते हैं? खासकर कोबरा के मामले में यह बहुत शानदार है।
Particularly cobras.
जब वे मरना चाहते हैं, जब वे समझ जाते हैं कि अब मरना चाहिए, तो वे दूर चले जाएँगे, एक ठिकाना ढूंढ लेंगे और वहाँ जाकर बैठ जाएँगे और वे 18-20 दिन तक कुछ नहीं खाएँगे, वहीं बस बैठे रहेंगे और कुछ नहीं खाएँगे और वे मर जाएँगे। एक मौके पर अनुचित करुणावश मैं इन कोबरा को नीचे ले आया क्योंकि मैं जानता था कि वे कहाँ बैठे होंगे। मैं उन्हें उठाकर ले आता और जबरदस्ती कुछ खिलाने की कोशिश करता, उनके मुँह में खाना डालता और इस बारे में कुछ करता। लेकिन आप चाहे जो कर लें, वे जरा सा भी खाना स्वीकार नहीं करते। अगर आप उन्हें छोड़ दें तो वे फिर जाकर उसी जगह पर बैठ जाएँगे और वहाँ शांति से मर जाएँगे। मैं ये कह रहा हूँ कि एक रेंगने वाले जीव में इतनी जागरूकता है कि वो जानता है
How long this body should be on and when it should go.
कि ये शरीर कब तक रखना चाहिए और इसे कब जाना चाहिए। इसी तरह से आपके जीवन और हर दूसरे जीवन के पास ये चेतना होती है कि कब इसे इस शरीर से चले जाना चाहिए, या तो इसलिए कि हमने इस शरीर को कोई चोट पहुंचाई है,
Or because simply the necessary intensity in the body doesn't exist anymore to sustain life.
या बस शरीर में इतनी तीव्रता ही नहीं बची है कि ये जीवन को संभाल सके। तो हमें ये समझना चाहिए, जब मैं कुछ खास शब्द इस्तेमाल करता हूँ तो उन्हें सामान्य मायनों में मत लीजिए।
So we must understand, when I say, when I use certain words, do not understand them in normal sense. When I say a life decides when to leave,
जब मैं कहता हूँ एक जीवन जाना तय करता है, तो ये ऐसा नहीं है कि आपने इस बारे में सोचा और फैसला लिया, ये वैसा फैसला नहीं है, अपने ही तरीके से विचार करके नहीं।
it's not like you think about it and you decide, not that kind of decision. In its own way, not with thought.
आप जो हैं उसके बारे में कई निर्णय आपके विचारों से तय नहीं होते, ये यूँ ही तय होते हैं ना।
Many decisions about who you are is not decided by your thought, isn't it? Like that, a life decides when to leave.
उस तरह से एक जीवन तय करता है कि कब जाना है।
As long as it's here, we will do everything to preserve it and hold it and keep it with us because we cherish and value that life.
जब तक वो यहाँ है, हमें इसे बचाने, कायम रखने और अपने पास रखने के लिए हर चीज करेंगे, क्योंकि हम उस जीवन को प्यार और आदर करते हैं।
But once it leaves, we must respect that because that life to leave.
लेकिन एक बार जब वो चला जाता है, तब हमें उस निर्णय का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि उस जीवन ने चले जाना चुना है।
Now when I say life, I'm not talking about the person, I'm not talking about the personality, I'm not talking about variety of thoughts and emotions and activities that person was involved in.
जीवन शब्द से मेरा मतलब वो व्यक्ति नहीं है, मैं उस शख्सियत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन विचारों, भावनाओं और गतिविधियों की बात नहीं कर रहा हूँ जिनमें वो शरीक था। एक व्यक्ति के रूप में आप कभी जाना नहीं चाहते, क्योंकि आप एक अंतहीन मानसिक नाटक बने रहना चाहते हैं।
You as a person never want to leave because you want to be an endless psychological drama.
लेकिन एक खास समय पर जीवन जाना चाहता है, चाहे आपको अच्छा लगे या न लगे, जीवन जाना चाहता है क्योंकि वो आपके द्वारा इकट्ठा किए गए भौतिक रूप में हमेशा के लिए फंसा नहीं रहना चाहता।
Life wants to leave. Whether you like it, you don't like it. Life wants to leave because it doesn't want to be trapped in the physical form that you have gathered forever.
वो नहीं चाहता।
Doesn't want.
वो उस भौतिक रूप का सिर्फ एक खास समय तक ही आनंद लेता है।
It enjoys the physical form only to a certain time.
उसके बाद हर चीज ठीक होने के बावजूद कई जीवन चले जाते हैं।
That even if everything is well, many lives, you will see this particularly in India.
खासकर भारत में आप देखेंगे कि योगी तय करते हैं कि कब जाना है।
Yogis will decide when to leave.
वे स्वस्थ और ठीक-ठाक होते हैं, पर बस बैठते हैं और चले जाते हैं।
Even they're very healthy and well, they sit down
दूसरे लोग सोचते हैं क्यों, वो तो स्वस्थ थे, उन्हें क्यों जाना चाहिए।
why he was healthy, why should he leave? So you want to get sick and die?
तो आप बीमार पड़कर मरना चाहते हैं। क्या आप अस्पताल में तीन साल कष्ट झेलना चाहते हैं और तभी प्रस्थान करना चाहते हैं?
Do you want to suffer? Only only way to go?
जाने का क्या वही एक तरीका है?
कृपया इसे ध्यान से सुनिए, क्योंकि ये एक परिस्थिति है। मैं मैं किसी चीज़ को रौंदने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इसे गौर से सुनें। क्या ये सच है
That the final thing that you do in your life is death?
कि आप अपने जीवन में जो अंतिम चीज़ करते हैं वो मरना है? तो आखिरी चीज़ जो आप अपने जीवन में करें, क्या ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है कि आप उसे शालीनता से करें, है ना? आप सब लॉस एंजलिस से हैं, आपको तो इसे स्टाइल में करना चाहिए, है ना? कम से कम शालीनता से। क्या यह भी महत्वपूर्ण नहीं है कि दूसरे जीवन जो हमारे आसपास हैं, जब उनका समय आए तो हमें मदद करनी चाहिए ताकि वे शालीनता से जा सकें, न कि उन्हें अपने चारों ओर चल रहे मेडिकल उद्योग का शिकार बना दें। हेलो, मुझे बताइए, जो जीवन अभी बाहर आने वाला है, अगर आपने उसे हर किस्म के सहारों से तीन महीने खींचकर और बढ़ा दिया तो उसका क्या तुक निकला? आपने उसे पीड़ा और कष्ट में तीन महीने और खींच दिया, उसका क्या मायने है? इसका मतलब बस यह है कि आप जीवन की प्रकृति से अनजान हैं और जो आप जानते हैं उससे चिपके रहना चाहते हैं और जो कुछ आप नहीं जानते वो जानना नहीं चाहते। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम व्यक्ति को तो जानते हैं, हम इस इंसान को और इसे और उसे जानते हैं, वो ठीक है, हमने उनकी शख्सियत का आनंद लिया है, लेकिन आपने उनके जीवन की प्रकृति को नहीं छुआ है, क्योंकि जब तक आप अपने जीवन की प्रकृति को नहीं छूते तब तक आप किसी दूसरे के जीवन की प्रकृति को भी नहीं छू सकते। तो हमें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज करनी है वो ये है कि हमें मृत्यु की बात या उसकी तैयारी नहीं करनी है, कोई जरूरत नहीं है। हमें ये करने की जरूरत है कि जो शरीर हमने इकट्ठा किया है उससे परे, आप मुझसे सहमत थे कि आपने ये इकट्ठा किया है, इस मन से परे, ये भी धारणाओं और जानकारी का संग्रह है। इन दो ढेरों से परे अगर आप अभी यहाँ बैठते हैं और जो जीवन आप हैं उसका अनुभव करते हैं तो आपको जीवन के किसी पहलू से कोई परेशानी नहीं होगी, जिसमें मृत्यु भी शामिल है। मृत्यु कोई अलग चीज नहीं है, मरना एक जारी रहने वाली चीज है। हम सब अभी धीरे धीरे मर रहे हैं, एक दिन ये पूरा हो जाएगा। क्या आपको लगता है कि ये एक दिन अचानक होगा? ये पहले से ही जारी है, है ना? हेलो, क्या ये नहीं चल रहा है? मरना हम सब में जारी है। क्या हमें इस प्रक्रिया को, देखिए, आप अभी ये कह सकते हैं कि मैं अभी जिंदा हूँ। इसे कहने का दूसरा तरीका यह है कि मैं मर रहा हूँ, मैं अभी मर रहा हूँ। हम इसे जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके खींचना चाहते हैं।
लेकिन इसे अनुभव के स्तर पर जानना सबसे महत्वपूर्ण है, न कि बुद्धि से समझने की कोशिश करना। क्योंकि अगर आप बुद्धि से समझते हैं तो ये हमेशा एक के मुकाबले दूसरा होगा, क्योंकि बुद्धि की यही प्रकृति है। बुद्धि बिना दो चीज़ें बनाए कुछ नहीं समझ सकती। तो आपने जीवन और मृत्यु दो चीज़ें बना दी। जीवन और मृत्यु जैसी कोई चीज़ नहीं होती। जीवन और मृत्यु एक ही पैकेज है, है ना? हेलो? ये एक पैकेज है। अभी हम जी रहे हैं और साथ ही मर भी रहे हैं। सवाल यह है कि आप इसे कितनी शालीनता से करते हैं। अगर आप इस पल को पूरी शालीनता से चलाना सीख लें तो आप उस पल को भी पूरी शालीनता से निभाएँगे। वो कोई अलग किस्म का पल नहीं है, वो भी ऐसा ही पल है। योग विज्ञान में इसे ऐसे कहा जाता है, हर सांस खींचने के साथ आप पैदा होते हैं और हर सांस छोड़ने के साथ आप मरते हैं। जब आप एक छोटे शिशु की तरह पैदा हुए तो आपने पहली चीज़ की थी सांस खींचना, है ना?
What do you think is the last thing you will do?
आपको क्या लगता है कि आप आखिरी चीज़ क्या करेंगे? सांस छोड़ना, है ना? अभी जब आप यहाँ बैठे हैं, सांस खींचना, छोड़ना, सांस खींचना, छोड़ना, खींचना, सांस छोड़ना, अगली सांस खींचना नहीं हुआ और एक बड़ा आदमी चला गया, पुफ। हाँ या नहीं? ये इतना ही नाजुक है। मैं चाहता हूँ कि आप इस पर गौर करें। हर पल ये हो रहा है। ये सांस जो बाहर गई, अगर ये वापस नहीं आई तो ये चला गया। एक इंसान कितना कुछ कर सकता है, लेकिन साथ ही बस ये देखिए कि ये कितना नाजुक है। आप अपने जीवन के साथ हर पल ये खेल खेल रहे हैं। अगर आप नहीं जानते कि सांस वापस कैसे खींचें तो यह चला जाएगा। लेकिन अभी ये वैसा महसूस नहीं होता। मैं असली हूँ, मैं आज नहीं मरने वाला। आपसे और हमसे पहले तमामों लोगों ने ऐसा ही सोचा। हमें ये समझना चाहिए कि नश्वरता हमारे अस्तित्व की बुनियादी वास्तविकता है। अगर हम इस एक चीज़ के साथ समझौता नहीं करते, मेरा यकीन कीजिए, आप असल में जीवन के किसी दूसरे पहलू को नहीं जानते, आप सिर्फ़ नाटक जानते हैं। क्योंकि यही हमारे अस्तित्व की बुनियादी प्रकृति है कि हम नश्वर हैं। जब हम पैदा हुए, तभी ये तय हो गया कि हम मरेंगे, है ना?
How long is the only question.
सिर्फ़ सवाल है कि कितना लंबा। मैं आपको एक बहुत लंबे जीवन का आशीर्वाद देता हूँ। यहाँ होने के लिए आपका बहुत धन्यवाद।